Hello everyone, welcome back on my YouTube channel Biology Village. And today guys we are going to discuss three very important genera या हम कह सकते हैं three very important algae that belong to group Phaeophyceae या brown algae. अब इंपॉर्टेंट बात ये क्या है, ये तीनों एल्गी हमारे सिलेबस या भी पीजीटी या tgt या Gic के सिलेबस में तो नाम से है ही नहीं कोई भी एल्गी, बट टीजी और पीजीटी में जो सिलेबस मेंशन है उसमें एज पर नेम ये तीनों एल्गी आपको नहीं पढ़ने हैं। बट दूसरी बात है, फिर हम पढ़ क्यों रहे हैं? पढ़ इसलिए रहे हैं क्योंकि गाइस फैमिली phaeophyceae और साइनोफाइसी को डिटेल में स्टडी करने को बोला गया है कि इन्हें आपको थोड़ा डिटेल पढ़ना है। जैसे कि हमने आपको ब्लू ग्रीन एल्गी की जो ग्रुप था साइनोफाइसी या हम कह सकते हैं प्रोकैरियोटिक एल्गी या हम कह सकते हैं साइनोबैक्टीरिया को हमने ऑलरेडी आपको स्टडी कर दिया। अब इसके बाद हम कर रहे हैं phaeophyceae को स्टडी कर रहे हैं। ऑलरेडी हमने एक सेट आपको ट्वेंटी, ट्वेंटी वन MCQ का आपको स्टडी करा दिया है। उसके बाद अब मैंने ये नोटिस किया है कि जो थ्री वेरी इंपॉर्टेंट एल्गी जिसमें आपका Sargassum, Dictyota एंड Laminaria आते हैं, इनसे बहुत सारे क्वेश्चन EXAM में पूछे गए हैं। जबकि सिलेबस में हमारे जो Brown Algae हैं वो आपका फ्यूकस और इक्टोकार्पस हमें पढ़ना है। जैसे कि हमने दूसरे एल्गी पढ़े थे लाइक उडोगोनियम या फिर हमने क्लेमाइडोमोनास पढ़ा था, उस तरीके से हमें पढ़ना है। बट हमारे जो सिलेबस में जो एल्गी हैं वो आपके फ्यूकस और आपका इक्टोकार्पस को हम पढ़ेंगे जो कि हमारे Brown Algae हैं। बट चूंकि एज पर फैमिली को हमें डिटेल में पढ़ना, उस पर्सपेक्टिव से अगर हम देखें तो Sargassum, Dictyota जो है phaeophyceae को बिलोंग करते हैं। एंड, uh, बहुत सारे क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट EXAMINATION में जहाँ पे बॉटनी एज ए सब्जेक्ट पूछा जाता है वहाँ पे इन पे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो मेरा जो आज का टॉपिक है गाइज, हम केवल Sargassum, Dictyota और Laminaria पे बेस्ड जो वेरी कॉमन से क्वेश्चन हैं उन पे डिस्कस करेंगे। एंड these three genera जो है आपको पता होना चाहिए कि phaeophyceae या Brown Algae को बिलोंग करते हैं। गाइस जैसे कि हम पिक्चर में पहला देख सकते हैं कि this is a picture of आपका Laminaria. ये Laminaria का एक पॉइंट होता है, जैसे एक जितो seaweeds होते हैं समुद्र में वेरी लार्ज कॉलोनीज बना के रहते हैं, बट उसके एक जो पार्ट्स होता है उसका ये पिक्चर है जिसमें हम देख सकते हैं कि उसका <clears throat> किस तरीके जो ब्लेड मतलब उसकी लीफ का पार्ट होता है, फिर ये मेरिस्टेमेटिक पार्ट होता है जहाँ से ग्रोथ होती है, फिर ये स्टेम के इक्विवेलेंट स्टाइप होता है और फिर रूट के इक्विवेलेंट ये होल्ड फास्ट होता है। उसके बाद हम क्वेश्चन भी स्टार्ट कर देते हैं। जैसे कि गाइज ये आपका Laminaria, जैसे इसे क्या बोलते हैं कॉमनली डीप सी टेंजल बोलते हैं। अब दूसरे पिक्चर में हम देख सकते हैं Laminaria कैसा दिखता है गाइज। इसकी देखिए ओरिजिनल व्यू तो ये है। Laminaria जब ओशियन मतलब समुद्र में होता है तो आपको जैसे कि हमने बताया कि ये सबसे लार्जेस्ट एल्गी होते हैं, जायंट केल्प या जायंट फॉरेस्ट बनाते हैं आप the algae. And second picture में भी आप ये देख रहे हैं कि किस तरीके से ये, अ, सब ओशियन में पाया जाता है। अब यहाँ पे दोबारा से फिर से देख रहे हैं कि ये लैमिना वाला पार्ट होता है क्योंकि ये हायर प्लांट के थोड़ा सिमिलरिटी शो करते हैं। उसके बाद ये मेरिस्टेमेटिक पार्ट होता है जो ग्रोथ पॉइंट होता है, और ये स्टेम के इक्विवेलेंट होता है और ये रूट के इक्विवेलेंट होता है। एंड then हम डिस्कस करते हैं कुछ क्वेश्चंस इनके बारे में जो इन्हीं तीन केवल एल्गीज पे डिपेंड है, Sargassum, Laminaria एंड तीसरा गाइस जो है वो आपका क्या है, देख सकते हैं Dictyota, वेरी इंपॉर्टेंट एल्गी। इन तीनों पे हम कुछ क्वेश्चन जो हमने बनाए हैं वो डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है गाइस, दी Gulf-Weed या sea holly is common name of which seaweed. देखिए सी वीड ही बोल दिया तो इससे क्लियर हो जाता है। सी वीड का जनरली जो टर्म होता है सी वीड जो यूज करा जाता है वो Brown Algae की होता है, जबकि ग्रीन एल्गी और रोडोफाइसी रेड एल्गी भी आपके सी वीड के फार्म में पाए जाते हैं। बट जो हमने बताया कि 99.7% brown algae exist as seaweeds, मतलब पूरी तरीके से मरीन होते हैं। तो जो Gulf-Weed और सी होली के नाम से जो एल्गी जाना जाता है वो कौन सा होता है? तो वो आपका होता है Sargassum. ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट। हमने आपको बता दिया Sargassum के बारे में पहले भी कुछ बता दिए, अब हम एक बार फिर से डिटेल में स्टडी कर रहे हैं कि Sargassum के कॉमन नेम क्या होते हैं। जैसे हमने इसमें आपसे दिया था अल्टरनेरिया जो कि फंजाई होता है, Dictyota एक एल्गी होता है, बट फ्यूकस भी एल्गी होता है, मगर जो Gulf-Weed या सी होली के नाम से जाना जाता है उसे Sargassum को जाना जाता है। अब Gulf-Weed क्यों कहते हैं? जो गल्फ स्ट्रीम होता है उसमें ये एल्गी पाया जाता है, so it is called gulf weed. Second question में हम बात करते हैं Sargasso sea made by Sargassum, जो कि क्या है, Brown Algae है। It is a part of Atlantic Ocean, second largest ocean. ठीक है गाइस, इसमें सिंपल सी बात कर रहा है कि जो सारगैसो सी है, आपको बता चुका हूँ मैं पहले सेट में कि क्या ये अटलांटिक ओशियन में जो हमारा एल्गी होता है Sargassum, उसकी ग्रोथ की वजह से एक पार्टिकुलर एरिया को ये कन्फाइंड कर लेता है। मतलब एक पार्टिकुलर एरिया में इसका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है कि मतलब एक पार्टिकुलर एरिया में ये अपना इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस बना लेता है कि उस पार्टिकुलर एरिया को जो होता है अटलांटिक ओशियन को हम क्या बोलते हैं, सारगैसो सी बोलते हैं। सिंपल सी बात है और कोई बात नहीं है कि अटलांटिक ओशियन जो कि सेकेंड लार्जेस्ट ओशियन है ऑफ the world, पहला कौन सा है, पैसिफिक ओशियन है। किसके थ्रू बनता है, Sargassum के थ्रू बनता है, जो क्या है, Brown Algae. बिल्कुल क्वेश्चन में कई सारी बातें आपको मेंशन है। अब इसमें क्वेश्चन क्या पूछा गया है, Sargasso sea made by the Sargassum brown alga, it is a part of Atlantic Ocean का कौन सा पार्ट है, वेस्टर्न है, ईस्टर्न है, सदर्न है, नॉर्दर्न है। ये पॉइंट पूछा कि सारगैसो सी जो होता है अटलांटिक ओशियन के किस साइड में होता है, मतलब जो चार ईस्ट वेस्ट नॉर्थ का जो कॉन्सेप्ट है उसमें किस साइड में होता है गाइस। तो उसमें हमें बताना है कि जो सारगैसो सी है वो अटलांटिक ओशियन के वेस्टर्न में होता है। ठीक है, करेक्ट आंसर सी ध्यान रखना है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन हम आपको करा चुके हैं और कौन कौन सी स्पीसीज सारगैसो सी बनाती है ये भी बात बताएंगे आपको आगे। देखिए very important question. Question third में हम बात करते हैं कि the Asian species, Asian species जो केवल एशिया में पाई जाती है और आपका जो सारगैसो सी या अटलांटिक ओशियन ये कहाँ पाया जाता है, ये यूरोप, यूरोप में पाया जाता है। अब पॉइंट ये कि जो एशिया में जो स्पीसीज पाई जाती है वो यूरोप के लिए कैसी है, इन्वेजिव स्पीसीज है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मतलब तेज़ी से ग्रोथ करती है और पूरे वाटर बॉडी को कवर कर लेती है, इंक्लूडिंग अपना खुद का एक काल्पनिक ओशियन बना लेती है। मतलब जैसे हम क्या बोलते हैं अटलांटिक सारगैसो सी, मतलब इन अटलांटिक ओशियन मतलब ओशियन के अंदर अपना एक काल्पनिक सी बना लेती है, इतना ज़्यादा इन्वेजिव होती है और ये एशिया में पाई जाती है। तो कहने का मतलब यूरोप के लिए कैसी कहलाती है, इन्वेजिव स्पीसीज कहलाती है। अब कौन सी है वो जो एशिया में पाई जाती है, वो आपका है म्यूटिकम। यहाँ पे आपको बता देता हूँ म्यूटिकम है वो। और जो आपकी पाई जाती है, इसमें आंसर ऑलरेडी मैंने टिक कर रखे हैं जिससे कोई कन्फ्यूजन ना हो। एशियन स्पीसीज जो एशिया में पाई जाती है, यूरोप के लिए कैसी है, इन्वेजिव है, तो वो आपकी है म्यूटिकम, ये ध्यान रखना है। अब सेकंड क्वेश्चन नंबर फोर में देखते हैं, सारगैसो सी कहाँ पे लोकेटेड है गाइस, पता है हमें अटलांटिक ओशियन, और हमने इन्फॉर्मेशन मिल गई कि वेस्टर्न वाले, वेस्टर्न पार्ट में अटलांटिक ओशियन के प्रेजेंट है सारगैसो सी, जो कि Sargassum के थ्रू, जो कि एक एल्गा है, Brown Algae, उसके थ्रू मेंटेन किया जाता है, बनाया जाता है। Often characterise by floating mass, floating मतलब बिल्कुल मतलब कोई स्ट्रेटम से अटैच नहीं होते, बिल्कुल फ्लो-, फ्री फ्लोटिंग जो मासेस होते हैं ऑफ which Sargassum species. कहने का मतलब है कौन सी Sargassum की स्पीसीज जो हैं वो सारगैसो सी का फॉर्मेशन करती हैं। जैसे हमने बताया म्यूटिकम तो एशिया में पाया जाता है, अब अटलांटिक ओशियन कहाँ पे, यूरोप में है, तो म्यूटिकम तो सारगैसो सी बनाने नहीं जाता गाइस। अब कौन से, तो ध्यान रखना है कि नेटेंस और फ्लूटेंस दो स्पीसीज होती हैं Sargassum की, ये दो एल्गी की जो स्पीसीज होती है नेटेंस और फ्लूटेंस, ये बनाती हैं आपका सारगैसो सी। तो सारगैसो सी गाइस हमने बताया कुछ नहीं है, केवल वहाँ पे एक एल्गी का कलेक्शन है एक बहुत लार्ज एरिया में, कहाँ पे, अटलांटिक ओशियन, वो भी स्पेसिफिकली उसके वेस्टर्न वाले पार्ट में, उसे हम बोलते हैं सारगैसो सी। और ये इसकी दो स्पीसीज हैं, Sargassum natans and Sargassum fluitans के थ्रू ये बनाया जाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, सारगैसो सी। देखें एक बार हमने फिर से आपको दिखा दिया कि इसका एक पिक्चर किस तरीके का होता है कि टॉप ब्लेड्स होते हैं और ये आपका बॉटम ब्लेड्स होते हैं। ब्लेड मतलब लीफ के इक्विवेलेंट, ये आपके ये इस टाइप जो है स्टेम के इक्विवेलेंट है, होल्ड फास्ट आपका रूट के इक्विवेलेंट है, ये आपका एपिकल मेरिस्टेम वाला पार्ट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में बात करते हैं, देखते हैं अभी फिर से बता दें, which species of the Sargassum sea reproduce only by the fragment. एक और इंपॉर्टेंट बात है, जो स्पीसीज जो होती है Sargassum की, जो सारगैसो सी का फॉर्मेशन करती हैं, वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू रिप्रोड्यूस नहीं करती। इंपॉर्टेंट बात है, वो कौन से रिप्रोडक्शन के थ्रू करती है, फ्रेगमेंटेशन के थ्रू, क्योंकि फ्रेगमेंटेशन के थ्रू जो रिप्रोडक्शन होता है गाइस, जिसे हम वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बोलते हैं, वो बहुत रैपिड होता है। कोई पार्ट टूट जाए वो अपना नया पार्ट बना लेता है। इससे क्या होता है, ग्रोथ बहुत रैपिड होती है, बहुत ही मतलब क्या कहते हैं, ड्रास्टिक ग्रोथ होती है, बहुत ही तेजी के साथ रैपिड, और एक बहुत ओशियन का एक बहुत मेजर पार्ट को वो कवर कर लेते हैं, उसी को हम सारगैसो सी बोलते हैं। तो कहने का मतलब है Sargassum जो होता है एल्गी, उसमें आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है, बट इंपॉर्टेंट क्या है कि जो स्पीसीज उसकी सारगैसो सी का फॉर्मेशन करती हैं उनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता, वो केवल फ्रेगमेंटेशन जो कि एक वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का एक टाइप है, एक मोड है, उसके थ्रू रिप्रोड्यूस करती हैं। तो सिंपल सी बात है, कौन सी स्पीसीज सारगैसो सी बनाती हैं, दो स्पीसीज बनाती हैं, आपको बता चुका हूँ, फ्लूटेंस एंड नेटेंस। तो इन्हीं दो स्पीसीज में केवल जो रिप्रोडक्शन होता है वो फ्रेगमेंटेशन के थ्रू होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन दोनों स्पीसीज में एब्सेंट होता है, ऐसा कह सकते हैं। या क्वेश्चन पूछा गया कि which species of the Sargassum sea reproduce only by fragmentation, तो आपकी वही स्पीसीज केवल फ्रेगमेंटेशन के थ्रू रिप्रोड्यूस करेंगी जो सारगैसो सी का फॉर्मेशन करती हैं, और वो कौन सी हैं, फ्लूटेंस एंड नेटेंस। गाइस दोनों स्पीसीज करती हैं, इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो एब्सेंट होता है, नहीं होता है। करेक्ट आंसर आपका होता है सी। ये पिक्चर आप देख सकते हैं गाइस, जिसमें देखिए एक ओशियन में सारगैसो सी का आपको एक देखा कितना एरिया कवर किया। इसी तरीके से जो एरिया होता है बहुत बड़ा अटलांटिक ओशियन, अटलांटिक ओशियन बड़ा होता है, सी उसके अंदर होता है, तो इस पार्टिकुलर एरिया को इसमें जो Sargassum का बहुत ज़्यादा थिक लेयर पाई जाती है उस एरिया को हमने बोला है सारगैसो सी, क्योंकि ये ओशियन ये सी है ही नहीं गाइस, क्योंकि इसका कहीं पे ही लैंड बाउंड्री से कनेक्ट नहीं होता। एक क्वेश्चन और भी आता है कि ऐसा कौन सा सी है जिसकी बाउंड्री लैंड से कवर्ड, कवर्ड नहीं है, तो वो है सारगैसो सी, क्योंकि it is just काल्पनिक एक हाइपोथेटिकल पॉइंट है कि एक पर्टिकुलर एरिया में ओशियन के बहुत बिग एरिया में एक पार्टिकुलर एल्गी पाया जाता है, जैसे Sargassum, दो स्पीसीज उसकी मेनली पाई जाती हैं, उनकी वजह से उस एरिया को हमने एक नाम दे दिया Sargasso sea. It is not a sea. Question number six में बात करते हैं, in Sargassum fertilization occurs in pockets within adult. Adult का मतलब होगा जो उसका मेन बॉडी होता है, और वो मेन बॉडी क्या होता है इन एल्गीज में गाइस, वो आपका होता है स्पोरोफाइट लाइक हायर प्लांट की तरह। यहाँ पर मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट होती है और स्पोरोफाइट कैसा होता है गाइस, डिप्लाइड होता है, आपको ध्यान रखना है। तो Sargassum सी में जो फर्टिलाइजेशन होता है, मतलब जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव यूनिट फ्यूज होती हैं वो कुछ स्पेशल पॉकेट्स में होती हैं। उन पॉकेट्स को हम क्या बोलते हैं गाइस, तो इसमें भी आंसर ठीक है, उन्हें हम बोलते हैं कंसेप्टाकल्स। जैसे रिसेप्टाकल सुना था, नेमेटोसिस्ट भी इसमें था, और फ्यूजन बेसिकल स्पेशल बेसिकल भी इसमें होती है, मगर जो फर्टिलाइजेशन का पॉइंट है वो है कंसेप्टाकल्स लाइफ की जो पॉकेट्स होती हैं उनमें होता है फर्टिलाइजेशन। क्वेश्चन नंबर सेवन में हम बात करते हैं डिक्टियोटीन। जैसे गाइस अगर आपको पता है कि Dictyota एक एल्गा होता है, दूसरी एल्गी पर हम बात कर रहे हैं, देखिए डिक्टियोटिन, ठीक है, Dictyota एक एल्गा होता है, सबको पता है, Brown Algae होता है गाइस, ठीक है। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, अभी मैं इसका पिक्चर भी आपको दिखाऊंगा। तो पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। अगर आपको आइडिया है कि डिक्टियोटीन, तब तो आप क्वेश्चन कर देंगे। अगर आपको Dictyota ही नहीं पता किस ग्रुप को बिलोंग करता है, किस टाइप का एल्गी, तो इट्स वेरी प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन। तो यहाँ पे सिंपल से क्वेश्चन पूछा गया है, डिक्टियोटीन एक फेरोमोन्स होता है। फेरोमोन्स क्या होते हैं गाइस, हार्मोन के इक्विवेलेंट होते हैं। जैसे हार्मोन ब्लड के थ्रू मूव करता है, इसी तरीके फेरोमोन जो होते हैं वो एयर के थ्रू, जो हमारा मीडियम है उसके थ्रू मतलब अपना काम करते हैं। तो डिक्टियोन क्या है, एक फेरोमोन्स है सिक्रेटेड बाय द एग, अंडे जो उसके अंडा बनता है मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ओवम बनता है उसके थ्रू सिक्रेटेड करा जाता है। किस लिए, टू अट्रैक्ट द स्पर्म, मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की प्रोसेस है उसमें एक केमिकल सिक्रेट होता है दैट इज फंक्शनली, उसे हम क्या बोल सकते हैं, फेरोमोन बोलते हैं, जो जस्ट लाइक हार्मोन की तरह होते हैं। तो ये फीचर ऑफ, तो देखिए इसमें सिंपल सा अगर आपको पता है कि Dictyota नाम का एक एल्गी Brown Algae में पाया जाता है, तो ये आंसर बिल्कुल सिंपल सा है कि आप Brown Algae पर टिक कर दो। जब आपको ये नहीं पता कि Dictyota कौन सा एल्गी है, किस टाइप का है, रेड है, ग्रीन है, ब्लू ग्रीन एल्गी है, तब it is problematic question. So guys Dictyota is a brown algae and dictyotene जो होता है उससे एक हार्मोन निकलता है, एक फेरोमोन निकलता है, that helpful in the sexual reproduction, specially जो fertilization, fusion of the sperm and ovum. तो ये brown algae guys correct answer आपका होता है बी। इसी तरीके से कुछ और भी अभी केमिकल की बात करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which are the following is true statement about the brown alga Dictyota. देखो यहाँ पे हम फिर बात कर ले रहे हैं Dictyota के बारे में, कुछ स्टेटमेंट्स हैं, आपको बताना सही और गलत कौन सा है। ये लॉन्ग फ्लैटेंडेड थैलस, अभी पिक्चर दिखा देंगे तो क्लियर हो जाएगा कैसा है लॉन्ग फ्लैट। पहले आप पिक्चर देखने गए फिर क्वेश्चन करते हैं तो ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। इस पिक्चर देखें Dictyota लाइक दैट, ये Dictyota का एग्जाम्पल है आपका गाइस, ये Dictyota होता है, देख सकते हैं ये seaweeds होता है, मतलब ब्राउन, ब्राउन phaeophyceae का मेंबर्स होता है। और अब इसके बारे में क्वेश्चन नंबर एट पे हम बात करें तो थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर होगा। लॉन्ग एंड फ्लैटेंडेड थैलस, आप देख सकते हैं इसकी थैलस कैसा होता है, फ्लैटेंडेड होता है।
दूसरा है इसमें जो ब्रांचिंग होती है, आप देख सकते हैं इस तरीके से ब्रांचिंग होती है लाइक that. इस वाली ब्रांचिंग को क्या बोलते हैं, डाइकोटोमसली ब्रांच बोलते हैं, कि एक पॉइंट से दो तरीके की ब्रांचिंग हो जाना, डाइकोटोमसली ब्रांच, बिल्कुल सही बात है। तीसरा पॉइंट है इसकी जो लाइफ साइकिल है बहुत छोटी है, मतलब तीन मंथ में, थ्री मंथ में लाइफ साइकिल कंप्लीट कर लेता है। ये पॉइंट भी इसके बारे में वेरी इन्फॉर्मेटिव है और, और क्लियर है कि वेरी शॉर्ट लाइफ स्पैन या वेरी शॉर्ट लाइफ साइकिल। तीसरा पॉइंट है कि three overlapping alternation of generation, मतलब इसमें अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन का एक टाइप नहीं बल्कि तीन टाइप के अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाई जाती है जो एक दूसरे को ओवरलैप करती है। मतलब कुछ स्टेज दूसरी स्टेज में कब चली जाती है और दूसरी स्टेज की कुछ स्टेज थर्ड स्टेज के साथ ओवरलैप कर लेती है, मतलब कह सकते हैं कॉमन स्टेज होती है। तो ये जो इन्फॉर्मेशन है कि लॉन्ग एंड फ्लैट एंड होता है, डाइकोटोमसली ब्रांच्ड होता है, शॉर्ट लाइफ साइकिल प्रेजेंट होती है and three overlapping, three overlapping alternation of generation present होती है। तो गाइस ये बातें जो है Dictyota के बारे में क्लियर। और Dictyota क्या है, Brown Algae है, एक seaweeds है, और इसलिए करेक्ट आंसर आपका होता है ये लास्ट। क्वेश्चन नंबर नाइन में हम बात करते हैं, इससे भी क्लियर हो रहा है। देखिए डिक्टियोल, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपको ये पता होना चाहिए कि Dictyota नाम का एक एल्गी होता है जो Brown Algae है, तब तो आंसर क्लियर हो जाएगा। पैकीडिक्टियोल ये स्पेसिफिक टेरपिनॉइड, टेरपिनॉइड क्या होती है गाइस, लिपिड का एक ग्रुप होता है, जैसे हमारा कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन होता है उसी तरीके से लिपिड्स होता है। तो टेरपिनॉइड क्या होती है, एक लिपिड का ग्रुप होता है, तो एक केमिकल होता है जिसका नाम है पैकीडिक्टियोल, जो क्या एक लिपिड है, एक टेरपिनॉइड है, इनहिबिट करता है ग्रेजिंग बाय फिश, क्योंकि ये समुद्र में पाए जाते हैं तो समुद्र में बहुत सारे दूसरे एनिमल्स भी होते हैं फिश वगैरह, तो वो इन बीट्स को, इन seaweeds को, इन एल्गीज को किल कर सकती हैं। किल का मतलब इन्हें फीड कर सकती हैं। तो ये अपनी फिश को कि वो किल ना करे या एम्फीबियन उसे किल ना करे या सी अर्चिन उसे खाए ना, उसके लिए उसमें क्या होता है, एक अपना, अपना एडाप्टेशन होता है, मतलब अपना प्रोडक्शन, अपना डिफेंस के लिए उसके अंदर एक केमिकल सिक्रीट होता है, जिसकी वजह से वो fish, amphibians and sea urchin से अपनी प्रोडक्शन की वो इसे फीड ना कर पाए, तो एक केमिकल उसमें हेल्पफुल होता है। तो ये जो पैकीडिक्टियम जो होता है, किस डिक्टियोल किस एल्गी का फीचर है, किस एल्गी में होता है, तो आपको एक आइडिया और भी हो सकता है कि जो fish, amphibians and sea urchin, sea urchin तो गाइस नॉर्मली मतलब हमारा फ्रेश वाटर बॉडी में नहीं प्रेजेंट होगा, मगर फिश और एम्फीबियन तो प्रेजेंट होती हैं। और जो हम बात कर रहे हैं Brown Algae, ये आपका एक सीवीड है, नाइन्टी नाइन परसेंट हमने बताया कि आपका मरीन वाटर ओशियन पाया जाता है, तो वहाँ पे जो बड़े-बड़े जो एनिमल्स होते हैं वो उसे फीड करके ख़त्म करना दें, उसके अपनी मतलब एंटी ग्रेजिंग मतलब टाइप का केमिकल है कि इसे ग्रेज ना किया जाए, ये अपनी प्रोडक्शन के लिए केमिकल सिक्रीट करता है, that known as पैकीडिक्टोल। तो ये Brown Algae से होता है, क्योंकि इसमें देखिए डिक्टियोल, डिक्टियोल लगा ना, Dictyota क्वालिटी है, और Dictyota क्या है, Brown Algae. तो आंसर क्या होगा आपका, डी। क्वेश्चन नंबर टेन में हम बात करते हैं, फिर से वही क्वेश्चन है, केमिकल का रोल प्ले करना बताया गया इसमें कि दी डोलावेलेन, डोलावेलेन टाइप डाइटरपिन, देखिए डाइटरपिन भी भाई ये क्या है, लिपिड्स हैं, वो से वो ट्राइटरपिन थी, ये डाइटरपिन्स हैं। डोला, अ, वेलेन type diterpenes are also frequently encountered in genus. जी भाई इनकाउंटर मतलब कहाँ पे रिपोर्ट करी जाती है, कहाँ पे पाई जाती है, तो इस जो डोलावेलेन नाम का टर्म है इससे कोई चीज़ क्लियर नहीं हो रही है कि, कि, कि किस एल्गी का पॉइंट है। तो गाइज ये भी आपका Dictyota जो कि Brown Algae है वहीं पे ये सिक्रेट होता है, सिंपल सी बात है।
आगे देखते हैं chemical used as anti fouling agent obtained from. Very important question, हमने कुछ दिन पहले आपको बताया था, इससे पहले ही हमने आपको बताया था कि जो हमारे डायटम्स हैं, जो हमने एक लेक्चर दिया था कि डायटम जो होते हैं इनकी मतलब बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं ओशियन में और इनकी वेरी लार्ज पॉपुलेशन होती है। जो जो पानी के जो जहाज़ होते हैं, शिप होते हैं, उनकी जो बॉटम होती है, इसके जो पैरेलल वाले जो वो होते हैं तो उनके हल्स, उन पे ये बहुत ज़्यादा थिक लेयर में डिपॉजिट हो जाते हैं और इनसे एक इकोनॉमिक लॉस होता है, वहाँ पे जो बैड स्मेल आती है और कहना चाहिए कि जो हमारा उसकी जो स्पीड होती है उसमें बहुत प्रॉब्लम आती है, कहना में इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स है, तो इसे बोलते हैं बायोफॉलिंग। अब इस चीज़ को हटाने के लिए कौन सा केमिकल यूज करा जाता है, कौन से प्लांट से वो केमिकल मिलते हैं जो उस तरीके की प्रॉब्लम ना हो कि अगर उनका लेप कर दिया जाए, उनकी पेंटिंग कर दी जाए पानी के जो शिप होते हैं उनके पैरेलल साइड में, तो उन पर डायटम का डिपोजिशन नहीं होगा, कहने का मतलब बायोफॉलिंग नहीं होगी। तो वो केमिकल भी आपको कहाँ से मिलता है? Brown algae Dictyota से मिलता है। कहने का मतलब एंटी फॉलिंग एजेंट कहाँ से हम ऑब्टेन करते हैं? Dictyota से प्राप्त करते हैं। और एंटी बायोफॉलिंग करता कौन है? ये डायटम्स की वजह से एक, अ, मतलब हार्मफुल इवेंट है, हार्मफुल प्रोसेस है जो पानी के शिप की जो स्पीड होती है उसे उसमें प्रॉब्लम करते हैं या उसे बहुत ज़्यादा क्षति पहुँचाते हैं, उसे फिजिकली उसे जल्दी ख़राब कर देते हैं, डैमेज कर देते हैं। देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हम बात करते हैं, फिर से केमिकल की बात आ रही है। Phlorotannins is an antimicrobial health promising chemical for design of functional food, phytomedicinal products and cosmetics obtained from. एक सिंपल सी बात है कि एक हमारा केमिकल है जिसका नाम है फ्लोरोटेनिन्स, ठीक है, फ्लोरोटेनिन्स। इसका कुछ रोल इन्होंने बताया कि ये एक एंटी माइक्रोबियल है, मतलब ये जो हमारे माइक्रोब्स होते हैं उनके लिए, उनकी ग्रोथ को रोकने के लिए, उन्हें किल करने के लिए, और health promising chemical for design of functional food को डिजाइन करने के लिए, फाइटो मेडिसिनल मतलब प्लांट से मिलने वाला एक मेडिसिनल प्रोडक्ट है और इसका इस्तेमाल कॉस्मेटिक्स में भी होता है। तो ये आपको सिंपल सा इतना ध्यान रखना है कि जो आपका फ्लोरोटेनिन्स है ये कहाँ से मिलता है। तो गाइस ये मिलता है आपको Dictyota से। तो एक आप ये चीज़ देख रहे हैं कि Dictyota जो हमारा एक Brown Algae से बहुत सारे केमिकल मिलते हैं that are very important for the different जो हमारी एक्टिविटीज हैं, जैसे biofouling agents and health problems या एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटीज़ के में काम आता है। तो ध्यान रखना है तीनों केमिकल का नाम। इसके बाद एक न्यू बात इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसा कि आप पिक्चर में भी नीचे देख लें पहले का, ये भी Dictyota का पिक्चर है। आपको कैसा दिख रहा है? बिल्कुल रफ दिख रहा है, छिद्रित टाइप का। तो क्वेश्चन में ये बोला है कि इन which are the following is a parenchymatous algae, कौन सा पैरेन्काइमेटस एल्गी होता है गाइस? तो ये आपका जो ऑप्शन है, क्लेमाइडोमोनास आपने देखा है, कारा देखा है, ओडोगोनियम आपने देखा है, कभी मैंने ये कोई बात नहीं बोली कि पैरेन्काइमेटस होते हैं। तो Dictyota गाइस जो है पैरेन्काइमेटस एल्गी होता है, क्योंकि ये बहुत लार्ज होते हैं, बड़े बड़े बिग कॉलोनी बनाते हैं, जिन्हें क्या बोलते हैं, डेंड्रॉइड कॉलोनी बोलते हैं। तो ये आपका पूरा इसकी जो बॉडी होती है मतलब पैरेन्काइमेटस टिश्यू जो पैरेन्काइमेटस सेल्स की बनी होती है गाइस। तो आपका करेक्ट आंसर है सी Dictyota. क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में हम बात करेंगे, फिर से वही क्वेश्चन एक रिपीट हो रहा है उसी के बारे में कि डोलावेन टाइप के जो आपके केमिकल्स हैं, जो डाइटरपीन्स होते हैं, of the brown algae contain, मतलब इनमें कौन कौन सी क्वालिटी, देखिए अभी ऊपर नहीं बता, उसमें ये पूछा गया कहाँ बनते हैं, तो हमने बता दिया भाई Dictyota बनते हैं Brown Algae. अब इनकी कुछ क्वालिटी पूछा कि ये क्यों बनते हैं, क्या इनसे उस पर्टिकुलर एल्गी को क्या मदद मिलती है, क्या हेल्पफुल है उनके लिए।
तो पहला पॉइंट है कि एंटीफीडेंट एक्टिविटी अगेंस्ट हर्बीवोर, जैसे सी आर्चिन है वो हर्बीवोर समुद्र में पाई जाती है, वो उस एल्गी को फीड कर लेती है, तो उससे बचने के लिए, उसकी फीडिंग को रोकने के लिए ये उसमें मदद करते हैं। कौन से? डोलावेलेन जो टाइप के डाइटरपीन्स होते हैं। आपने देखा होगा केमिकल हमारे बहुत सारे जो प्लांट्स होते हैं, जो आपने देखा होगा घरों के आगे जो घास लगाई जाती है, हिज प्लांट बोलते हैं, उनमें भी डाइटरपीन्स होते हैं। ठीक है, तो पॉइंट ये है कि जो जो एंटी फीडिंग एजेंट होते हैं मोस्टली जो होते हैं लिपिड्स होते हैं, डाइटरपीन या ट्राइटरपीन्स के बने होते हैं। ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ। तो ये जो एंटी फीडिंग एक्टिविटी वाले जो भी हैं डोलावेन टाइप, ये जो सी आर्चिन को फीडिंग से रोकते हैं किसमें, Brown Algae में, तो ये आपके क्या है, मोस्टली क्या होते हैं, ये आपके डाइटरपीन मतलब लिपिड्स के बने होते हैं। दूसरा पॉइंट एंटी हर्पीज, ये हमने रिसर्च के बाद ये पाया कि भाई ये वेरी इंपॉर्टेंट है, जो हर्पीज वायरस होता है, जिसे हर्पीज सिम्प्लेक्स बोलते हैं, जो फर्स्ट वायरस होता है, उसकी जो एक्टिविटी को रोकने में भी काम आता है। कहाँ पे? इन विट्रो में ये टेस्ट हो चुका है कि इन लेबोरेटरी साइड में ये देखा गया कि जो डेलावेन टाइप के जो डाइटरपीन्स है very helpful to prevent the activities of the anti herpes simplex virus की। और सी ऑप्शन है बोथ और डी है नन ऑफ the. तो ये दोनों ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन is correct कि दोनों जगह पे डोलाबिलिन जो डाइटरपीन्स है वो आपके सही मतलब प्रूफ हुए हैं कि वेरी इंपॉर्टेंट एंटीफिडेंट एक्टिविटी में भी होते हैं, स्पेशली सी आर्चिन के लिए, and they are also anti herpes simplex virus activity. Question number 15 में अगर हम बात करते हैं, फिर एक बात है कि what is which fact is true regarding Dictyota. जैसे हमने Sargassum की बात करी थी, अब हम ऐसी एक बात कर रहे हैं Dictyota के बारे में। कुछ स्टेटमेंट हैं Dictyota के बारे में, वो हमें डिस्कस करने हैं कि which fact is true regarding the Dictyota. Dictyota आपको पता ही गाइस क्या होता है, एक Brown Algae है, seaweeds है, समुद्र में पाया जाता है, और इसका थैलस कैसा होता है, पैरेन्काइमा का बनना, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, बहुत सारे इसमें केमिकल्स होते हैं। अब न्यू कुछ बात कर रहे हैं कि it has diverse secondary metabolite. देखो जितने भी अभी हमने केमिकल बताए डोलावेलेन या इससे पहले जो हमने दो और बताए थे, ये सब क्या है, सेकेंडरी मेटाबोलाइट से, मतलब सेकेंडरी जो मेटाबॉलिज्म होता है उसके मेटाबॉलिज्म के बाद बनने वाले और इनकी डिफरेंट टाइप के मतलब मददगार होते हैं इस पार्टिकुलर एल्गा को मेंटेन करने के लिए। तो ये सब क्या है, डाइवर्स सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स हैं, बिल्कुल सही बात है, मतलब इसमें बहुत सारे सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स पाए जाते हैं। दूसरा पॉइंट है it has potential animal feed. इसका मतलब जो चारा होता है ना, फोडर के फॉर्म में यूज, यूज करा जाता है। जैसे कोस्टल एरिया में जो लोग रहते हैं वो इसे निकाल लाते हैं और अपने जानवरों को खिलाते हैं चारे के फॉर्म में। सी स्टेटमेंट है कि थैलस जो है इसका हैज़ वन आर मोर, मतलब ये क्या एक से ज़्यादा कुछ लेंस शेप्ड सेल्स होती हैं, लेंस शेप्ड एपिकल सेल्स, वो डिवाइड होने के बाद cortical cells and medullary cell की रेज बनाती है, लेयर्स बना देती हैं। ये भी बात इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें, और ये ऐसा होता है Dictyota में कि लेंस शेप्ड एपिकल सेल्स पाई जाती है, ये ध्यान रखना है आपको। एनिमल फीडिंग के फार्म में मतलब पहले फोडर यूज करा जाता है और इसके अंदर सेकेंडरी मेटाबोलाइट का बहुत ही रिच स्पेक्ट्रम पाया जाता है, मतलब there are so many secondary metabolite that are very helpful for different activities of that, कि इसे फीडिंग एक्टिविटी मतलब कोई इसे फीड ना कर सके। तो गाइस करेक्ट आंसर आपका डी। क्वेश्चन नंबर हम 16 में बात करते हैं, in which are the following is concerned with Dictyota. फिर से एक बार बात करते हैं Dictyota के बारे में, कुछ और इन्फॉर्मेशन है गाइस। पहला पॉइंट है कि जो इसका मेन प्लांट होता है, जो Dictyota कहते हैं कि this is Dictyota, मतलब जिसका हमें प्लांट दिखता है उसे क्या बोलते हैं यहाँ पे, वो आपका होता है स्पोरोफाइट। अभी तक जो हमने एल्गी पढ़ी तो उसमें वो था गैमेटोफाइट, मगर यहाँ पे वो उस बॉडी को क्या कहते हैं, स्पोरोफाइट कहते हैं, ठीक है। और गैमेटोफाइट हमेशा कैसा होता है, हैप्लाइड होता है, और स्पोरोफाइट हमेशा कैसा होता है, डिप्लाइड होता है। तो यहाँ पर जो आपकी मेन प्लांट बॉडी है Dictyota में, वो उसे कहते हैं स्पोरोफाइट, और वो कैसी होती है, डिप्लाइड होती है। और उसके पास अपना एक स्ट्रक्चर उसके ऊपर लगा होता है जिसका नाम होता है टेट्रा स्पोरेंजिया, और इसके अंदर क्या बनते हैं, नॉन मोटाइल टेट्रा स्पोर बनते हैं। तो एक बात ध्यान रखना है कि टेट्रा स्पोर्स का जो कॉन्सेप्ट आया कि टेट्रा स्पोर कहाँ बनते हैं, तो आपके Dictyota brown algae में बनते हैं। दूसरा पॉइंट है कि जो अब ऐसा नहीं है कि इसके अंदर गैमेटोफाइट नहीं होगा, गैमेटोफाइट भी होगा, मगर गैमेटोफाइट यहाँ पर सेकेंडरी हो गया, उसका इन्फ्लुएंस कम हो गया, वो छोटा सा पाया जाएगा, बहुत ही उसका कम रोल होगा। Haploid heterothallic microscopic bearing antheridia and oogonia, इस तरीके का उसमें गैमेटोफाइट। इस सेंटेंस को थोड़ा पूरा करना, इसमें यहाँ पे जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट लिखा हुआ है ये गैमेटोफाइट के बारे में। जो गैमेटोफाइट होता है वो हैप्लाइड होता है, हेट्रोथैलिक होता है, माइक्रोस्कोपिक होता है, और उसके ऊपर एंथ्रीडिया और ओगोनिया प्रेजेंट होते हैं, मतलब रिप्रोडक्टिव आर्गन उसी बनते हैं। और सी स्टेटमेंट है it shows isomorphic alternation of generation, A O G term से ये वो एस लिखा हुआ है। जो आपका Dictyota होता है जिसमें आपका अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है वो आपका आइसोमार्फिक टाइप का होता है। आइसोमार्फिक टाइप का मतलब हुआ कि इक्वल मार्फोलॉजी वाले जो उनकी मार्फोलॉजी होती है उसमें कुछ ऐसा नहीं बनता है जो बिल्कुल डिफरेंट हो, आइसोमार्फिक। और डी स्टेटमेंट है Dictyota is consumed locally in the Caribbean, जो आपके एरिया है जहाँ पे ग्रो करता है seaweeds, Caribbean and Malaysian, Indonesian और हवाईयन रीजन में इसे मतलब वो लोग खाते भी हैं, मतलब ये फूड मटेरियल की फॉर्म में। तो गाइज ये स्टेटमेंट ठीक है Dictyota के बारे में, करेक्ट आंसर आपका ये होता है। तो आपको यहाँ पे ध्यान क्या रखना है कि यहाँ मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट होती है और ये नॉन मोटाइल स्पोर्स का फॉर्मेशन करता है by producing tetrasporangia at their sporophyte. और जो स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट होता है वो हैप्लाइड होता है, हेट्रोथैलिक होता है और इसमें एंथ्रीडिया और ओगोनिया डेवलप होते हैं और इसमें आइसोमार्फिक टाइप का अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है और ये खाया भी जाता है जिन एरिया में Caribbean, Indo Malayan and Hawaii region में इसे लोग फीड भी करते हैं फूड मटेरियल की फॉर्म में। क्वेश्चन नंबर 17 में हम बात करते हैं, in which of the following is a true statement about the Dictyota. Dictyota के बारे में फिर एक बात हमने फिर से एक बार हम आ रहे हैं डिस्कस करेंगे, इसमें भी कुछ इन्फॉर्मेशन, इसमें सब मकसद ये होता है गाइस कि आप Dictyota के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जान लें। देखिए मेन थैलस कैसा है, स्पोरोफाइट। हमने क्या बताया, स्पोरोफाइट हमेशा डिप्लॉइड होगा, जहाँ भी होगा डिप्लॉइड होगा। जाइगोट आपने देखा कि जाइगोट स्पोरोफाइट को रिप्रेजेंट कर रहा है तो वो कैसा था, डिप्लॉइड था। अब दूसरे पॉइंट क्या है, Dictyota में जो ब्रांचिंग होती है वो कैसी होती है, डाइकोटोमस होती है और उसके पास क्या होता है, टेट्रास्पोरेंजिया। हम पहले बता चुके टेट्रास्पोरेंजिया होते हैं, उसके अंदर टेट्रास्पोर बनते हैं, बिल्कुल सही बात है। और यहाँ पे एक, एक नई बात जो है वो आपका बताएं, इसमें जो स्टेटमेंट रिव्यू वाले कह सकते हैं ऊपर भी रिपीट हुए थे, यहाँ पे क्या है कि जो इसमें एक पैटर्न होता है वो एपिकल होता है, मतलब आपने देखा मेरिस्टेमेटिक रीजन जो था बीच में था, मतलब हाफ लेंथ से ऊपर था, तो वो जो ग्रोथ का पैटर्न होगा वो कैसा होगा, एपिकल होगा, क्योंकि ग्रोथ ऊपर की साइड से ग्रोथ होती है। और जो गैमेटोफाइट है उसके जो देखो तीनों स्टेटमेंट रिपीट हो गए, ऊपर ये भी बात थी कि जो एंथ्रीडिया और ओगोनिया है वो इसी पर प्रेजेंट होती है, किस पे, गैमेटोफाइट पर, जो इसकी सेकंड बॉडी होती है जो हैप्लाइड होती है। तो इस तरीके से आपने देखा कि यहाँ पे एक नया पॉइंट हमें ये मिला कि ग्रोथ जो होती है वो एपिकल होती है, बाकी पुराने पॉइंट है। तो करेक्ट आंसर आपका ए।
क्वेश्चन नंबर 18 में हम बात करते हैं, in which the following is not a brown algae. एक वेरी कॉमन क्वेश्चन होता है, EXAM में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और मेरा जो क्वेश्चन बनाने का यहाँ पर उद्देश्य है वो ये कि आपको कुछ ऐसे एल्गी के नाम पता चल जाए, जैसे आपको फ्यूकस इक्टोकार्पस तो हम पढ़ाएंगे इन डिटेल में कि the brown algae member. इसके अलावा आपको Sargassum Dictyota और आपको एक Laminaria भी मालूम चलेगा। इसके अलावा कुछ और पता चल जाए कि Brown Algae हैं। क्वेश्चन में कह रहा है कि इनमें कौन सा Brown Algae है, तो Dictyota तो आपको पता था। इसके बाद आपको दूसरे नए पता लेसोनिया एंड टेलिप्ट्रिस, ये भी Brown Algae होते हैं। कार्डा एंड कल्टेरिया, ये भी Brown Algae होते हैं। और कार्पोमिट्रा भी Brown Algae होता है। गाइस करेक्ट आंसर आपका ये ध्यान रखना है कि कुछ नाम पता चल जाए, जिससे होता नहीं सिंपल सा क्वेश्चन आ जाता है कि इनमें the following not a brown algae, उसमें कुछ डिफरेंट एल्गी दे देते हैं एक, और बाकी जो होते हैं एक तीन एल्गी जो होते हैं Brown Algae. अब इंपॉर्टेंट ये कि हमें Dictyota, Sargassum और Laminaria के अलावा कोई दूसरे नाम पता भी हैं नहीं पता है, तो हम क्वेश्चन तभी सही कर पाएंगे कि हमें बहुत सारे नाम पता होना चाहिए, जैसे हम क्लियर कर लें भाई आप कार्पोमिट्रा में पता है कि Brown Algae, तब तो ठीक है, अगर कार्पोमिट्रा पता एल्गी है, ये नाम ही नहीं सुना तो हम कन्फ्यूज कर सकते हैं हमें। क्वेश्चन नंबर 19 में बात करते हैं Laminaria स्टिक। अब हम तीसरा एल्गी जो स्टडी है उस पर क्वेश्चन शुरू हो गए। तीन स्टडी हमने बताया था, Dictyota और Sargassum पर हम बात कर चुके हैं। अब हम बात करें Laminaria पर। देखिए Laminaria के बारे में हम एक बात क्वेश्चन पूछ रहे हैं आपसे, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, और इसका यूज़ देखिए पिक्चर भी मैंने शो किया है। Laminaria जो होता है उससे एक स्टिक बनाई, स्टिक का मतलब छड़ टाइप की स्ट्रक्चर होती है, स्टिक ठीक है, कंसिस्ट ऑफ थिन रॉड्स, ठीक है, लाइक that. ये इसका जो सूखा हुआ पार्ट होता है जब ये ड्राई हो जाता है उससे बनाई जाती है thick stick tight. Used in the, वो यूज कहाँ करी जाती है देख रहे हैं आप, ये फीमेल का जो पार्ट होता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, उसके अंदर कीजिए इंसर्ट कर रहे हैं इस तरीके से। कब जो ऑब्स्ट्रिक्स आप समझ सकते हैं, जो child birth, dilation of cervix, ठीक है, सर्विक्स को थोड़ा सा बड़ा करने के लिए जैसे कि चाइल्ड बर्थ ईजी हो जाए, तो वहाँ पे ये, ये जो Laminaria स्टिक्स होते हैं यूज करिए। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस कि Laminaria स्टिक्स का यूज समझ सकते हैं, ऑब्स्ट्रक्टिव उसका भी टर्म से होता है, और डायलेशन ऑफ सर्विक्स उसका भी संबंध भी होता है कि चाइल्ड जो बर्थ होती है उससे रिलेटेड टर्म्स है, तो गाइस ये उनमें हेल्प करती है। करेक्ट आंसर आपका सी। हेडेक्स इसका कोई प्रॉब्लम नहीं होता, मतलब कोई रिलेशन नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं, in which are the following statement is true about the Laminaria brown. अब Laminaria जो हमारा, जो हम तीसरा एल्गी के बारे में बात करें उसके बारे में कुछ स्टेटमेंट है वो देखें आप लोग। Laminaria found along the cold water coast, जो ठंडे वाटर के कोस्ट होते हैं जो भी आपके अटलांटिक और पैसिफिक ओशियन में कोल्ड वाटर कोस्ट होते हैं उन पर पाया जाता है Laminaria. पहले ध्यान रखना कोल्ड वाटर वाले में, ठीक है। तो कोल्ड वाला कौन सा होता है, टेम्परेट, ये भी ध्यान रख लेना आप, टेम्परेट एरियाज। दूसरा पॉइंट है जो देखिए Brown Algae हमने जितने बताया उनमें मोस्टली में कैसी जो मेन प्लांट बॉडी है वो कैसी है, डिप्लॉइड स्पोरोफाइट है। तो वही बात कर रहा है कि जो डिप्लॉइड स्पोरोफाइट क्या है, डोमिनेंट फेज है इन दी लाइफ साइकिल, ठीक है, करेक्ट। थर्ड स्टेटमेंट है जो गैमेटोफाइट है वो कैसा है, हैप्लॉइड गैमेटोफाइट है, जो कैसा है, फिलामेंटस है और लार्जली डिफरेंशिएटेड है, उसके अंदर रूट सूट लीफ का बहुत क्लियर कट कॉन्सेप्ट होता है। तो अच्छी बात है गाइस, ये जो आपका Laminaria पढ़ रहा है इसमें आपका लार्जली अनडिफरेंशिएटेड होता है, मतलब देखिए बात समझिए, अनडिफरेंशिएटेड का मतलब क्या हुआ कि इसमें इसकी बॉडी में कुछ ऐसा नहीं मालूम चलता है कि रूट कहाँ है, सूट कहाँ है, या मतलब ऐसा भी नहीं मालूम स्टाइप कहाँ है, या राइजोइड कहाँ है, या आपके जो ब्लेड्स कहाँ है, ब्लेड्स लीफ के इक्विवेलेंट होगा, स्टाइप स्टेम के इक्विवेलेंट हो गया, राइजोइड रूट के, वो भी नहीं क्लियर होता है, मतलब फिलामेंटस होता है और गैमेटोफाइट तो हैप्लॉइड होगा ही। तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि जो आपका Laminaria है वो फिलामेंटस होता है, इसे ध्यान रखना है आपको।
और डी स्टेटमेंट है कि Laminaria species have long flat blades. Blades का मतलब यहाँ लीव्स है, सही बात है, लॉन्ग फ्लैट ब्लेड्स होते हैं और उनकी जो लंबाई होती है normally between one two three metres long होती है। बिल्कुल सही बात है, very important guys, correct answer आपका ये। ये ध्यान रखना कोल्ड वाटर के कोस्ट पर पाया जाता है। स्पोरोफाइट, ये तो कॉमन बात है कि जितने भी Brown Algae main plant body sporophyte होती है, स्पोरोफाइट हमेशा डिप्लाइड होता है, ठीक है। गैमेटोफाइट होता है जो कहीं भी होगा, हैप्लाइड हो, क्वालिटी कोई भी हो, देखिए यहाँ पे गैमेटोफाइट है, हैप्लाइड तो होना है। प्लांट में दो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन में दो स्टेज होती हैं, मगर इंपॉर्टेंट है कि मेन प्लांट बॉडी जब जो आपके एल्गी थे उनमें गैमेटोफाइट था तो वो हैप्लाइड था, अब जो आ गई है वो डिप्लाइड आ गई, कौन सी, तो स्पोरोफाइट होगा, सिंपल सी बात है। तो इसका जो गैमेटोफाइट होता है वो फिलामेंटस होता है और लार्जली अनडिफ्रेंशिएटेड होता है, कहने का मतलब बहुत ज़्यादा लेस डेवलप होता है, तो लेस डेवलप तो होगा ही क्योंकि मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइट है यहाँ पे, तो गैमेटोफाइट कैसा होगा, लार्जली अनडिफ्रेंशिएटेड होगा, तो नो प्रॉब्लम, अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 में हम बात करते हैं which statement is not true about the Sargassum. फिर से देखिए Sargassum पे पॉइंट आया, कोई दिक्कत नहीं। अब मिक्स क्वेश्चन आएंगे, 10 क्वेश्चन जो है वो मिक्स हैं। अभी तक मैंने सीक्वेंस से क्वेश्चन लगाए थे, पहले आपको मैंने Sargassum, फिर Dictyota, फिर Laminaria. अब मैंने मिक्स होगा क्वेश्चन कि कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है Sargassum के बारे में। पहला पॉइंट था कि they generally found attach to rock along the coast of temperate, ये भी टेम्परेट मतलब ठंडे जगहों में पाए जाते हैं और अटैच पाया जाता है, ये बात बिल्कुल सही है। जो Sargassum होता है वो अटैच पाया जाता है, फ्री फ्लोटिंग पाया जाता है मगर अटैच भी पाया जाता है, ये इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना है। It occurring as a pelagic, pelagic मतलब देखिए फ्री फ्लोटिंग आ गया ना, along the open sea. Open sea में कैसा होता है, ये फ्री फ्लोटिंग होता है जब बीच में होता है, और जब ये किसी उसके टाइडल मतलब किनारे पे होता है कोस्टल एरिया में, तो ये बाहर के जो सबस्ट्रेटम उससे अटैच होता है। तो दोनों कंडीशन ध्यान रखना है कि Sargassum जब कोस्टल एरिया में तो अटैच होगा सबस्ट्रेटम से, और जब ये ओपन सी में होगा तो ये पेलेजिक होगा, मतलब फ्री फ्लोटिंग करेगा। और सी स्टेटमेंट है sometime it can have a negative impact on beach tourism, मतलब कभी कभी क्या होता है, आपने मैंने पिक्चर दिखाया था पहले अपने वीडियोज़ में कि ये बहुत ज़्यादा एरियाज में होता है Sargassum, और जब ये बड़े बड़े उसमें स्टॉर्म्स आते हैं, हवाएं चलती हैं, तो ये टाइड्स के वजह से बीच पे आ जाता है, तो बीच के टूरिज्म को ये नेगेटिवली इम्पैक्ट करता है। सही बात है, बिल्कुल 100% सही है गाइज। अब एक लास्ट पॉइंट है जो बड़ा अनफॉर्चुनेट सही है कि rotting algae pose a human health risk. देखिए यहाँ पे पूछ के आ रहा है not true, ये बात ध्यान रखना। नीचे के स्टेटमेंट को हमने सही करा है कि जो रॉटिंग मतलब जो सड़ जाता है एल्गी, तो ये ह्यूमन हेल्थ के लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट करता है। स्टेटमेंट में बोला है कि करता है, ऊपर क्वेश्चन पूछ रहा है कि ट्रू स्टेटमेंट कौन सा नहीं है। तो गाइज ये एक आंसर जो है वो करेक्ट है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जब सड़ता है तो ह्यूमन हेल्थ के लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करता है, इसके रॉटिंग से कोई टाइप की स्मेल नहीं आती है, ये ह्यूमन हेल्थ के लिए किसी भी तरीके से नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं रखता है, ठीक है। और इसमें हमने क्वेश्चन क्या कर दिया कि ऐसा करता है, तो ये क्वेश्चन पूछा क्या है कि नहीं है, तो करेक्ट आंसर क्या हो गया आपका डी। ये जो हम बात बोल रहे हैं कि जो आपका Sargassum होता है जब इसमें सड़ा, सड़ जाता है तो ये ह्यूमन हेल्थ के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ये क्वेश्चन में बोल रहे हैं, मगर ऐसा नहीं है गाइस, ये कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करता है। तो जो not true statement है वो ये डी। क्वेश्चन नंबर 22 में हम बात करते हैं which are the following statement true about the Sargassum species. Sargassum species के बारे में, मतलब Sargassum के बारे में ही बात कर रहा हूँ। कौन सी दूसरा क्वेश्चन भी चाहिए, देखिए हाईली ब्रांच थैलस, इसका जो थैलस होता है आपने देखा था बहुत ज़्यादा ब्रांच होता है और इसके अंदर कुछ मतलब बेरी लाइक, बेरी लाइक मतलब इस तरीके की बर्ड्स होती हैं, लाइक जब ग्रुप में पाई जाती हैं इस तरीके की, जो इन्हें हम क्या बोलते हैं, नेमेटोसिस्ट बोलते हैं, जो इसे मतलब तैरने में, फ्लोट करने में मदद करते हैं। आपने देखा है कि दो तरीके से होता है, जब ये कोस्टल एरिया में होता है किनारे पे तो ये अटैच होता है, जब ये ओपन सी में होता है तो ये फ्लोट करता है। तो फ्लोट करने की जो वजह है इसके अंदर, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल जो स्ट्रक्चर है वो आपकी है बेरी लाइक कुछ स्ट्रक्चर्स होती हैं खोखली, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, नेमेटोसिस्ट बोलते हैं। सी स्टेटमेंट है कि numerous small and leaf like fronds, fronds का मतलब यहाँ से लीफ से होता है, तो कह रहे हैं numerous small and leaf like fronds with tooth mark, tooth mark like that, इस तरीके की स्ट्रक्चर, इस तरीके की स्ट्रक्चर्स होती है इसमें। हम पिक्चर आपको दिखाएंगे जब इसके बाद थोड़ा सा आगे। तो ये बात भी बिल्कुल सही है Sargassum के केस में। और स्टेटमेंट डी है कि मोस्ट स्पीसीज Sargassum के रिप्रोड्यूस सेक्सुअली, बट जो पेलाजिक स्पीसीज रिप्रोड्यूस बाय फ्रेगमेंटेशन। देखो वही बात आ जाती है कि अभी हमने इससे ऊपर बताया था कि Sargasso सी जो स्पीसीज बनाती है उनमें फ्रेगमेंटेशन के थ्रू रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है। हमने ये नहीं कहा था कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता ही, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, बस Sargasso सी बनाने वाली स्पीसीज जो होती हैं वो कैसी थी, पहले दिखती हैं जो फ्री फ्लोट कर रही हैं तो उनमें रिप्रोडक्शन नहीं होता सेक्सुअल, वो केवल फ्रेगमेंटेशन के थ्रू रिप्रोडक्शन करती है। अब स्टेटमेंट में कह रहा है कि मोस्ट स्पीसीज रिप्रोड्यूस सेक्सुअली, बिल्कुल सही बात है गाइस, बट पेलाजिक स्पीसीज मतलब जो फ्री फ्लोटिंग होती है, कहने का मतलब जो Sargasso सी का फॉर्मेशन करती हैं वो आपकी केवल फ्रेगमेंटेशन के थ्रू ही रिप्रोड्यूस करती है, मतलब उनमें केवल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है, उनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है। तो ये बात बिल्कुल सही है गाइस, तो करेक्ट आंसर आपका होता है लास्ट ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 23 में अब बात करते हैं, कुछ स्टेटमेंट ने इतना सा पूछा है कि करेक्ट वन, आपको करेक्ट बताना है कौन सा है। पहला पॉइंट है फ्यूकस के बाद। देखिए फ्यूकस हमारे सिलेबस में डिटेल में हम डिटेल में स्टडी करेंगे। पहला पॉइंट यहाँ पर लिख दिया, खैर कोई बात नहीं है, जनरल वे में हमने स्टडी कराए थे कि एज ए पॉइंट जो कि Brown Algae से कंसर्न है कि फ्यूकस कैसा है, Brown Algae. फ्यूकस की ब्रांचिंग जो होती है वो डाइकोटोमस होती है और साथ में एक प्रोमिनेंट सेंट्रल मिडरिब जो होती है वो होती है और वो दोनों साइड से कवर्ड होती है, बिल्कुल जैसे लाइक that इस तरीके से हम बात करें, बीच में मिडरिब होती है, दोनों साइड से कवर्ड होती है और जो ब्रांचिंग है वो डाइकोटोमस होती है, बिल्कुल सही बात है। अच्छा Sargassum की जो ब्रांचिंग होती है ये बहुत आपको ध्यान रखना है, इससे मैंने इसलिए कंपेयर करा है कि जो फ्यूकस भी Brown Algae है तो ब्रांचिंग डाइकोटोमस है, क्वेश्चन आए हुए हैं दोनों क्वेश्चन, और जो Sargassum है ये भी Brown Algae, मगर यहाँ ब्रांचिंग कैसी है, मोनोपोडियल है, ठीक है। जहाँ लीफ जो होती है, ब्लेड जो होते हैं या लैमिना, तीनों टर्म किसके लिए, एक ही उसी स्ट्रक्चर के लिए, leaf blade lamina are spirally arrange. Spirally arrange का मतलब एक इधर इस तरीके से स्पायरली अरेंज होता है ना, स्पायरली अरेंज होते हैं ऑन the main axis, ये Sargassum होता है, तो इसे बोलते हैं मोनोपोडियल ब्रांचिंग। तो आपको ध्यान रखना दोनों एक ही है, Brown Algae है और दोनों ब्रांचिंग का जो पैटर्न है वो डिफरेंट है। फ्यूकस हमारे सिलेबस में डाइकोटोमस ब्रांच होता है, Sargassum हम जनरल पढ़ रहे हैं तो उसमें ब्रांचिंग कैसी होती है, मोनोपोडियल होती है, मतलब स्पायरली अरेंज होती है। इसके बाद है दोनों कॉमन पॉइंट क्या है कि दोनों ही एल्गी जो है, देखिए हमने क्या बताया, आर्डर फ्यूकेल्स और फैमिली फ्यूकेसी में रखे गए हैं, बिल्कुल सही बात है ये।
और फ्यूकेल्स जो होता है जिसके मतलब Sargassum और आपके फ्यूकस मेंबर्स हैं, फ्यूकेल्स के जो मेंबर्स होते हैं आर कॉमन ब्राउन seaweed, सबसे ज़्यादा कॉमन ब्राउन seaweeds हैं। Abundant upper intertidal source of temperate ocean, जो ठंडे पानी का जो समुद्र होता है उसके जो अपर इंटरटाइडल जोन्स होता है उसमें पाए जाते हैं। और ये स्टेटमेंट भी सही है, इस करेक्ट आंसर आपका होता है last option. Question number 24 में बात करते हैं, which are the following fact is incorrect, incorrect one regarding the brown algae. Brown algae के बारे में कौन सा स्टेटमेंट गलत है, मतलब हमें ये बताना है, इज इनकरेक्ट। यहाँ पे गाइस करेक्ट आंसर यहाँ पे सही कर रहे हैं आप, इससे पहले क्वेश्चन को सही कि ये नहीं बोला है। In which are the following fact is correct regarding the brown algae. देखो पहला brown algae use in treatment of cancer specially order of Dictyotales and Fucales. देखो बहुत ही अच्छी बात है गाइस कि जो Brown Algae इनका कैंसर के ट्रीटमेंट में इस्तेमाल होता है। बहुत सारे 9 आर्डर्स हैं, कितने आर्डर्स हैं Brown Algae में गाइस? 9 आर्डर। उसके 2 आर्डर्स की बात कर रहे हैं, डिक्टियोल्स एंड फ्यूकेल्स, इनके जो मेंबर्स होते हैं वो कैंसर ट्रीटमेंट में इस्तेमाल किए जाते हैं। बी स्टेटमेंट है Laminaria japonica, Porphyra tenera, Gelidium, Gelidium. देखो भाई इसमें कुछ चीज़ें हम हटा रहे हैं यहाँ से, ये टर्म हटा दो क्योंकि ग्लेडियम का कन्फ्यूजन रहता है मुझे कि ये कहीं उसमें, पोरफायरा को भी हटा दो, Laminaria जैपोनिका, और ये केवल हम Laminaria जैपोनिका की बात कर रहे हैं गाइस। Laminaria जैपोनिका जो होती है Brown Algae, और ये जो होता है इसमें स्पेशली इस, इसका रोल बताया गया है, मतलब Laminaria इसी आर्डर का आता है, दो आर्डर बताया ना फ्यूकेल्स और डिक्टियोल्स, इसमें Laminaria आता है, ये जैपोनिका इसी का मेंबर्स है। और इसके बाद कह रहा है कि they inhibit growth of human gastric colon cancer and mammary gland में जो ट्यूमर्स बनते हैं उनकी ग्रोथ को रोकने में ये हेल्पफुल है। मतलब कैंसर में स्पेशली कौन से कैंसर में, gastric, colon and mammary gland या मैमरी जो होता है ब्रेस्ट कैंसर, उसमें ये हेल्पफुल होते हैं। फ्यूकेल्स के और डिक्टियोल्स के जो मेंबर्स होते हैं वो कैंसर में ट्रीटमेंट में। करेक्ट स्टेटमेंट का is D. Question number 25 में बात करते हैं, in the following statement is true about the Laminaria. Laminaria क्या है गाइस, आपको पता है Brown Algae है, आपको पता है, हम उस पर डिस्कस भी कर रहे हैं आज। It found along the cold water coast of the Atlantic and Pacific Ocean. बड़ा अच्छी बात है गाइस, देखिए फिर से भाई कोस्ट कोल्ड वाटर, ये टेम्परेट ओशियन में पाए जाने वाले एल्गीज हैं। अटलांटिक एंड पैसिफिक दोनों, सबसे बड़ा दुनिया का जो समुद्र है वो ओशियन, सेकंड वन अटलांटिक है जिसमें Sargassum सी बनता है, हमने बताया था आपको। दूसरा पॉइंट है Laminaria को हम कॉमनली क्या बोलते हैं, टेंजल या डीप सी टेंजल्स बोलते हैं। ये इसका ध्यान रखना, डीप सी टेंजल्स किसे बोलते हैं, Laminaria का बोलते हैं। और आपको Sargassum का नाम क्या बताया था हमने, Sargassum का Gulf-Weed, ठीक है गाइस। इसके बाद Laminaria species can form vast forest like kelp beds and provide habitat for many types of fish and invertebrate. इसका पिक्चर भी लगाया है। Laminaria का जो मतलब कॉलोनी जो होती हैं वो बहुत ही बड़े बड़े जंगल की तरह स्ट्रक्चर बनाती है, केल्प जैसे बोलते हैं Laminaria ना, केल्प वाले जो लार्जेस्ट एल्गी होते हैं, और वो उसमें बहुत सारे एनिमल के लिए रहने का घर होता है, मतलब provide habitat for the many fish and invertebrates उसमें रहते हैं छोटे छोटे फिश, ठीक है, ये भी बात सही है।
Correct statement D. Question number 26 में हम बात करते हैं एक बार फिर से कि जो हैबिटेट होता है seaweeds, हम जनरल की बात कर रहे हैं कि जो हमारे seaweeds हैं brown algae, उनके हैबिटेट के बारे में क्वेश्चन है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। ये भी क्वेश्चन हमने इनकरेक्ट करें इससे पहले, जो स्टेटमेंट में इनकरेक्ट लगा ये है ही नहीं, हम बात कर रहे हैं कि which one is correct one, ठीक है, इनकरेक्ट नहीं है। क्वेश्चन हमारा है which one is correct regarding the habitat of seaweeds. पहला क्वेश्चन है Microcystis and Nereocystis of the Pacific and Antarctic, ये ध्यान रखना वेरी गुड। जो माइक्रोसिस्टिस जो सबसे बड़ा एल्गी होता है और नेरोसिस्टिस कहाँ पाए जाते हैं, पैसिफिक और अंटार्कटिक रीजन में। अंटार्कटिक रीजन बोला ना, उसे नहीं बोला अंटार्कटिक, अंटार्कटिक। जबकि Laminaria जो होती है वो पैसिफिक और अटलांटिक, ये डिफरेंस करना है आपको, ठीक है, अंटार्कटिक और अटलांटिक। तो माइक्रोसिस्टिस अंटार्कटिक वाले में होते हैं, Laminaria पैसिफिक के साथ अटलांटिक में। इसके अलावा जो Sargassum होता है वो आपका गल्फ स्ट्रीम एंड सार्गेसो सी, हमने बताया ना, अब सार्गेसो सी क्या है, इसका मतलब ये अटलांटिक वाला रीजन हो गया, सार्गेसो सी क्या है, अटलांटिक ओशन का पार्ट है। और गल्फ स्ट्रीम आपका गल्फ स्ट्रीम, इसी की वजह से हमसे क्या बोलते हैं, Gulf-Weed भी बोलते हैं, किसे, Sargassum को। तो ये Sargassum कहाँ पाया जाता है आपका Gulf Stream and Atlantic Ocean. तो गाइस करेक्ट स्टेटमेंट है डी, ये बातें जो है वो सही है, आपको ध्यान रखना। माइक्रोसिस्टिस को ध्यान रख लो कि ये पैसिफिक एंड अंटार्कटिक में, Laminaria पैसिफिक एंड अटलांटिक में पाया जाता है, और Gulf-Weed में गल्फ स्ट्रीम में पाया जाता है और अटलांटिक ओशन में पाया जाता है। कहने का मतलब है इसमें ये इनके हैबिटेट के बारे में क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 27 में हम बात करते हैं which fact is correct one about the kelp forest. Kelp forest के बारे में कौन सी बात सही है। आप जानते हैं केल्प फॉरेस्ट का मतलब हुआ, केल्प क्या होते हैं, brown algae के एक लोग होते हैं जो एक बहुत ही लार्जेस्ट एल्गी होते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं, केल्प बोलते हैं। वो उनकी लार्जेस्ट मतलब जो कॉलोनीज बनते हैं उन्हें हम केल्प फॉरेस्ट बोलते हैं। इनके बारे में कौन सी बात सही है उस पर बात करना है। देखिए केल्प फॉरेस्ट जो होते हैं वो माइक्रोसिस्टिस सबसे जो बड़ा एल्गा होता है, brown algae पायरीफायरा माइक्रो, वो बना रहा है, बिल्कुल सही बात है, सबसे बड़ा एल्गा सब। केल्प फॉरेस्ट जो होते हैं वो क्या होते हैं, मरीन हैबिटेट होते हैं। हैबिटेट मतलब रहने की जगह। अब कहाँ बनते हैं भाई, समुद्र बनते हैं तो इन्हें क्या बोलते हैं, मरीन हैबिटेट बोलेंगे, बिल्कुल सही बात है गाइस। सी स्टेटमेंट है kelp forest making algae belong to Phaeophyceae. जो केल्प फॉरेस्ट बनाते हैं वो एल्गी कौन से होते हैं, phaeophyceae या brown algae होते हैं, बिल्कुल सही बात है गाइस, तो इसमें कोई डाउट नहीं है। डी स्टेटमेंट करें तो तीनों बातें बहुत सही है। माइक्रोसिस्टिस सबसे बड़ा एल्गा होता है, वो केल्प बनाता है, वो समुद्र में होते हैं, दूसरे एनिमल्स उसके अंदर आके रहते हैं तो मरीन हैबिटेट होता है, बिल्कुल सही बात है। और केल्प फॉरेस्ट जो होते हैं वो brown algae बनाते हैं, तो phaeophyceae को बिलोंग करने वाले लोग बनाते हैं, correct D statement. Question number 28 में हम बात करें, in which are the following statement true about the seaweed. अब जनरल फिर से सी वीड के बारे में, मतलब brown algae के जनरल स्टेटमेंट है। पहला पॉइंट है कि brown algae commonly found in sea as seaweed, जैसे इसमें केल्प और फ्यूकस आता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट है seaweed widely distributed in colder zone, हाँ कोल्ड मतलब टेम्परेट वाले समुद्र में पाए जाते हैं, कोल्ड वाले। Seaweeds are absent from the tropical, tropical गर्म पानी के समुद्र में ये एब्सेंट होते हैं। ए फ्यू एग्जाम्पल में जिसमें आपका माइक्रोसिस्टिस, नेक्रोसिस्टिस, Sargassum, Laminaria, बिल्कुल सही है, इसमें सभी जो है आपके इसी के एग्जाम्पल हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। ऐसा नहीं है कि दूसरे ग्रुप का रेड एल्गी है हमने ग्रीन एल्गी रख दिया, सभी जो है आपके brown algae हैं, तो ये स्टेटमेंट भी सही है कि ये सभी जो है Brown Algae हैं और ट्रॉपिकल वाटर में एब्सेंट होते हैं, टेम्परेट वाले समुद्र में पाए जाते हैं, और केल्प और फ्यूकस भी इसी मतलब Brown Algae को बिलोंग करते हैं। तो करेक्ट आंसर। सेकंड लास्ट क्वेश्चन में हम बात करते हैं कि अगर हम एक थैलस को लें Brown Algae तो सबसे ज़्यादा कौन सा केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट या कौन सा माइक्रो आपका जो एलिमेंट होता है, माइक्रो मालिक्यूल्स पाया जाएगा, मतलब राख जो बस बोल सकते हैं एज कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिड, तीन ही चीज़ें होती हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिड और कुछ मतलब अगर हम इसके इसे ड्राई करने के बाद हम वो कराएँ, ड्राई वो कराएँ, जला दें, तो हमें तीन चीज़ें मिलेंगी, कार्बोहाइड्रेट मिलेगा टेस्ट करें, प्रोटीन मिलेगी, लिपिड मिलेगी और कुछ हमें राख मिलेगी एज पर। तो सबसे ज़्यादा जो हमें मिलेगा वो क्या कौन सा होगा, कार्बोहाइड्रेट होगा। सिंपल सी बात है, कार्बोहाइड्रेट सबसे ज़्यादा प्रोटीन होती है क्योंकि ये फोटोसिंथेटिक होते हैं। आपने बताया था रिबुस्को सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाए जाने, रिबुस्को कहाँ होती है, ग्रीन पार्ट में होती है, तो ग्रीन पार्ट क्या होता है, प्लांट का सेलुलोज होता है, तो वो कार्बोहाइड्रेट है गाइस। तो इस तरीके से भी आंसर हम निकाल सकते थे। अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सिंपल सी बात पूछी कि टर्बिनेरिया बहुत अच्छा लग रहा था गाइस, तो मैंने क्वेश्चन पूछा टर्बिनेरिया एज ए क्या है, बस इतनी पूछ ले क्या है, रेड एल्गी, ग्रीन एल्गी, डाइटम से डायनोफ्लैजिलेट है, बहुत सारे एल्गी हैं आपके पास। तो टर्बिनेरिया का एक Brown Algae है, बस आपको इतना ध्यान रखना कैसा होता है, इसका पिक्चर देख लेते हैं। This is Turbinaria example, कुछ हमने जो पढ़ाई पढ़ाया था उसकी तरह इसका पिक्चर लग रहा है, कुछ आपको ध्यान रखना है, कन्फ्यूज नहीं होना है। तो ये Turbinaria is a brown algae guys. तो लास्ट में I request to all of you, please subscribe, like and share my YouTube channel. Thank you very much guys.